नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। इस वक्त Vivek Agnihotri की निर्देशित film the Kashmir files box office पर तहलका मचा रही है। box office पर अब जल्द ही 200 करोड़ के क्लब में भी शामिल होने वाली है। ऐसे में यह फिल्म लगातार बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन प्रदर्शन कर रही है। एक तरफ फिल्म को तारीफ मिल रही है तो दूसरी तरफ इस फिल्म पर लोग इस फिल्म को प्रोपागेंडा और एजेंडा बता रहे हैं। अब ऐसे में अगर Bollywood की बात करें तो Bollywood की चुप्पी ने लोगों के अंदर सवाल पैदा कर दिए हैं कि आखिर जो Bollywood है, Bollywood के बड़े स्टार्स हैं, वो इस फिल्म को लेकर क्यों कोई टिप्पणी नहीं कर रहे हैं, क्यों इस फिल्म को लेकर बात नहीं कर रहे हैं। सबसे ज़्यादा Bollywood में अगर किसी पे निशाना साधा जा रहा है तो वो Bollywood के खान यानी आमिर खान, शाहरुख खान और सलमान खान पे है। अब ऐसे में इस फिल्म को लेकर यानी the Kashmir files को लेकर आमिर खान ने अपनी चुप्पी तोड़ी है और एक प्रेस वार्ता करने के दौरान आमिर खान ने इस फिल्म को लेकर अपनी राय साझा की है। क्या कुछ कहा है आमिर खान ने, हम आपको ज़रा विस्तार से बता देते हैं। बता दें कि दिल्ली में फिल्म आरआरआर के प्रमोशन के दौरान जब आमिर खान से the Kashmir files को लेकर सवाल पूछा गया तो उस पर आमिर खान ने जवाब दिया और कहा कि ये एक ऐसी फिल्म है जिसे हर हिंदुस्तानी को देखना चाहिए। दरअसल उनसे सवाल पूछा गया था कि वो आरआरआर के प्रमोशन के लिए आए थे और उस तभी उनसे एक रिपोर्टर सवाल पूछती है कि इस वक्त the Kashmir files जो है काफ़ी बेहतरीन प्रदर्शन कर रही है, तो ऐसे में the Kashmir files को लेकर आप क्या कहेंगे। इस पर प्रतिक्रिया देते हुए आमिर खान कहते हैं कि एक हिंदुस्तानी को यह फिल्म ज़रूर देखनी चाहिए। प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान आमिर खान ने कहा कि इतिहास का एक ऐसा हिस्सा है जिसे देखकर हमारा दिल बहुत ज़्यादा दुखता है। उन्होंने इस फिल्म को लेकर कहा कि Kashmir में जो कश्मीरी पंडितों के साथ हुआ वो बहुत दुख की बात है और ऐसे एक टॉपिक पर जो ये फिल्म बनी है इसे हर हिंदुस्तानी को ज़रूर देखना चाहिए और हर हिंदुस्तानी को याद करना चाहिए कि एक इंसान पर जब अत्याचार होता है तो क्या बीतती है। उन्होंने आगे कहा कि इस फिल्म ने उन सभी के भावनाओं को छुआ है जो मानवता में विश्वास रखते हैं और यह अद्भुत है, इसीलिए मैं फिल्म ज़रूर देखूंगा आगे और मैं इस फिल्म की सफलता को लेकर भी बहुत ही ज़्यादा खुश हूँ, क्योंकि हम आपको लगातार बता रहे हैं कि ये फिल्म जो है बहुत बेहतरीन प्रदर्शन कर रही है। box office पर जो है काफ़ी कम बजट की फिल्म है, 12 करोड़ की फिल्म थी और अभी जो है 12-15 गुना ज़्यादा ये फिल्म कमा चुकी है, 100 करोड़ कब का क्रॉस कर चुकी है, 200 करोड़ के क्लब में जल्द शामिल होने वाली है। अब ऐसे में Bollywood की तरफ से लगातार ये कहा जा रहा था कि चुप्पी साधी हुई है, कुछ कह नहीं रहे हैं, कुछ बता नहीं रहे हैं, इस पर बयानबाजी नहीं की जा रही है, इस पर कोई राय नहीं रखी जा रही है, Bollywood पूरी तरीके से साइलेंट बैठा हुआ है। इसके पीछे आखिर क्या कारण है? सलमान खान, शाहरुख खान, आमिर खान, अमिताभ बच्चन सभी जब अपनी फिल्म को लेकर कोई पोस्टर साझा करते हैं या पोस्ट करते हैं तो उसके बाद उनसे जो है सवाल पूछे जाते हैं कि the Kashmir files पर आप क्यों अपना बयान नहीं दे रहे हैं। वहीं आपको बताया कि अगर लोगों की बात करें तो इस प्रतिक्रिया से, यानी आमिर खान के इस प्रतिक्रिया पर भी लोग सवाल खड़े कर रहे हैं। एक Twitter हैंडल है मैडमैन, उन्होंने लिखा है कि बॉयकॉट पठान से घबरा गए आमिर खान, सबको the Kashmir files देखने की अपील करता हूँ ताकि लोग उनकी लाल सिंह चड्ढा फिल्म को देख लेंगे, लेकिन हम लाल सिंह चड्ढा को बॉयकॉट करेंगे, हैशटैग आमिर खान। वहीं आपको बता दें कि विजुकूल करके भी एक Twitter हैंडल है, उन्होंने भी इस पर प्रतिक्रिया दी है, यानी आमिर खान के दिए गए बयान पर प्रतिक्रिया दी है और उन्होंने कहा है कि आमिर खान तो बहुत बड़े देशभक्त है, बहुत बड़े नेशनलिस्ट है। एक बार उनकी पत्नी ने कहा था कि वो इंडिया में सिक्योर फील नहीं करती है, इंडिया धीरे धीरे इंटॉलरेंट होते जा रहा है और इंडिया को छोड़कर चले जाते हैं। कुछ दिन बाद आमिर खान ने उसे डिवोर्स दे दिया और अपने साथ जो है खुद इंडिया में रह गए, एक सही जो है पैट्रियट की तरह। Well done Aamir Khan. तो साफ तौर पर आप देख सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा इसे मजाक उड़ाया जा रहा है, लोग इसे एक ढोंग बता रहे हैं, फैकेट बता रहे हैं। आलिया जो है देखने के लिए आलिया पर भी बोल रहे हैं कि आलिया के अंदर कोई इमोशन नहीं है, ज़ीरो इमोशन है। तो ये सारी चीज़ें हैं कि अब ये जो प्रतिक्रिया आ रही है ये भी अब लोगों को लगता है एक पब्लिसिटी स्टंट है। उन्हें लगता है कि इस तरीके से इतने दिनों से चुप थे, लेकिन अब उनसे पब्लिकली जब सवाल पूछा गया, उन्हें लगा कि अगर इसका जवाब कुछ गलत जाएगा या फिर इसका जवाब अगर नहीं देते हैं तो इसे लेकर उन्हें ट्रोल किया जा सकता है और इसका असर उनके आने वाले फिल्म पर देखने के लिए मिलेगा। यही कारण है कि उससे बचने के लिए, कहीं ना कहीं एक नुकसान से बचने के लिए आमिर खान ने जो है इस पूरे मामले को इस तरीके से पोर्ट्रे करने की कोशिश की कि वो फिल्म देखेंगे भी, और जो है क्योंकि फिल्म को रिलीज़ हुए दस दिन से ज़्यादा हो गए हैं, फिल्म बहुत बेहतरीन प्रदर्शन कर रही है और दस दिन भी आमिर खान ने अभी तक ये फिल्म नहीं देखी है, क्योंकि उन्होंने कहा कि मैं ये फिल्म देखूंगा और लोगों से अपील करता हूँ कि वो इस फिल्म को देख, यानी दस दिन में उन्होंने इस फिल्म को नहीं देखा है। तो साफ तौर पर लोगों का यही मानना है कि इस फिल्म को लेकर उनका ये मानना है कि ये फिल्म तो बहुत बेहतरीन प्रदर्शन कर रही है, लेकिन आमिर खान का ये कहना कि मैं फिल्म देखूंगा या देखना चाहिए, ये जो बयान है इसे लोग ढोंग बता रहे हैं। तो अब ऐसे में आप समझ सकते हैं कि Bollywood के ऊपर जो है कहीं ना कहीं ये फिल्म करारा तमाचा है। Bollywood को लेकर शुरुआत से Vivek Agnihotri बड़े-बड़े कटाक्ष करते नजर आए थे, बड़ी-बड़ी बातें कहते नजर आए थे। Vivek Agnihotri ने पहले भी कहा था कि इस तरीके की जो फिल्म बनी है, अगर इस तरीके की चार पाँच फिल्म बन जाएगी तो इस फिल्म अगर इस तरीके की चार पाँच फिल्म बन जाएगी तो इस फिल्म ने ही Bollywood की बुनियाद को हिला दिया है। चार पाँच फिल्म बन जाएगी तो आने वाले वक्त में Bollywood का क्या हाल होगा ये आप खुद देखेंगे। Vivek Agnihotri आए दिन या तो कपिल शर्मा शो कहिए, कपिल शर्मा शो में बड़े स्टार्स को बुलाने की बात कहिए, हर चीज़ को लेकर एक तंज कसते रहते हैं और बताते हैं किस तरीके से Bollywood में चीज़ों को, मुगल्स को किस तरीके से पोर्ट्रे किया जाता है, जबकि इन रियलिटी चीज़ें ऐसी है। उन्होंने तो हैदर को लेकर भी ये बात कही थी कि वहाँ पर एक मंदिर था, उस मंदिर को इन्होंने शैतान का गुफा का नाम दे दिया। और यही कारण था कि जब उस मंदिर के बारे में मैंने एक व्यक्ति कश्मीरी लड़के से पूछा तो उसने कहा ये कहाँ है। जब मैंने उसे मैप में उसे भेजा तो उसने कहा अच्छा ये शैतान की गुफा, वो तो आपको फ्री में मिल जाएगी, वो मैं आपको वहाँ पर ले जाऊँगा, शूटिंग कराऊँगा।
तो साफ तौर पर उन्होंने कहा कि हैदर का ये इफेक्ट था कि एक मंदिर जिसे खंडहर बना दिया गया, उस खंडहर को आज के वक्त में शैतान की गुफा बुलाते हैं, लेकिन वापस से इस फिल्म यानी Kashmir Files के बाद इस फिल्म उस मंदिर को उसके नाम से बुलाया जाएगा। तो ये Bollywood को लेकर Bollywood का एजेंडा, प्रोपागेंडा जिस तरीके से खान की चुप्पी है, बच्चन जो है बड़े-बड़े हस्तियां हैं वो सभी चुप हैं। और कंगना रनौत भी इस ले, इसे लेकर काफ़ी ज़्यादा जो है वोकल रही हैं, शुरुआत से इस फिल्म को लेकर काफ़ी ज़्यादा बात करती नज़र आई हैं। उन्होंने पहले भी जो है इस फिल्म को लेकर कहा है, उन्होंने जब ये फिल्म देखी थी तो उन्होंने कहा था कि एक ऐसी फिल्म Vivek Agnihotri जी ने बनाई है कि इस फिल्म से Bollywood के पाप धुल गए हैं। साथ ही उन्होंने कई बार Bollywood पर भी कटाक्ष किया और कहा कि Bollywood के लोग इस फिल्म को लेकर चुप इसीलिए है क्योंकि उन्हें लगता है उनकी फ़ैन फॉलोइंग कम हो जाएगी। और बहुत सारी बातें जो है कंगना रनौत ने कही थी और बहुत सारी टिप्पणियां जो है उन्होंने इसे लेकर की भी थी। ऐसे में आपको बता दें कि the Kashmir files की जो है बड़ी संख्या में दर्शक और गिने चुने जो एक्टर्स हैं वो खुलकर तारीफ कर रहे हैं, लेकिन कई बड़े सितारे ने फिल्म को लेकर कुछ नहीं कहा, जिसकी वजह से अब लोग के निशाने पर भी है। हालांकि अब इस फिल्म को लेकर जो है आमिर खान का बयान हमने आपको बताया है कि आमिर खान से जब बात की गई इस वक्त वो सुर्खियों में है, क्योंकि आमिर खान ने जो है ss rajamouli की फिल्म जो है आरआरआर के प्रमोशन के दौरान इवेंट था, यहाँ पर गेस्ट दिल्ली पहुंचे थे। बातचीत के दौरान उन्होंने Vivek Agnihotri की फिल्म the Kashmir files पर अपनी बातें कही, तारीफ की इस फिल्म को। उन्होंने कहा भी स्टार कास्ट वहाँ पर मौजूद थी, फिल्म के प्रमोशन के लिए आलिया भट्ट थी, जूनियर एनटीआर भी जो है मौजूद थे, रामचरण के अलावा आलिया भट्ट जो है ये सारी यहाँ पे जो आरआर की पूरी टीम थी वहाँ पर मौजूद थे। इस मंच पर आमिर खान भी कलाकारों के साथ नजर आए, सबने मिलकर दर्शकों का जमकर मनोरंजन किया। फिल्म Kashmir Files को लेकर आमिर खान से जब सवाल किया गया तो उन्होंने जवाब में कहा, मैं the Kashmir files ज़रूर देखूंगा क्योंकि वो हमारे इतिहास का एक हिस्सा है जिससे हमारा दिल दुखता है। उन्होंने इस फिल्म को लेकर काफ़ी खुलकर बातें कही हैं। उन्होंने कहा कि जो Kashmir में हुआ, कश्मीरी पंडितों के साथ हुआ, वो काफ़ी ज़्यादा दुखद है। उन्होंने कहा कि इस फिल्म पे बनी है, इस टॉपिक पर यकीनन हर हिंदुस्तानी को ये फिल्म देखनी चाहिए। यही नहीं, आपको बता दें इस फिल्म की सराहना काफ़ी ज़्यादा की जा रही है। इस फिल्म को हर इंसान के इमोशन को छुआ है, ये भी आमिर खान ने कहा। इससे पहले Anupam Kher ने भी एक ट्वीट किया था, उसमें भी वो अपनी मम्मी की जो इंटरव्यू है दुलारी जी की, उनकी इंटरव्यू उन्होंने साझा की थी और उन्होंने बता रहे थे कि किस तरीके से जो लोग फिल्म को लेकर पॉलिटिक्स कर रहे हैं या इस एजेंडा बता रहे हैं, वो सुने कि अब तक जो है मेरी माँ अपने भाई के मृत्यु का दर्द नहीं भूल पाई है और वो कहानी बता रहे थे। उस दौरान भी उन्होंने कहा कि फिल्म में दिखाई गई चीज़ें सच है, सत्य है और यही कारण है कि दर्शकों को अब ये फिल्म काफ़ी ज़्यादा पसंद आ रही है। तो साफ तौर पर अभी हमने आपको जो है बताया है कि किस तरीके से यह फिल्म बहुत ही बेहतरीन जो है box office पे कलेक्शन कर रही है। साथ ही साथ 200 करोड़ के क्लब में भी जल्द शामिल होने वाली है। और इस फिल्म को लेकर जो Bollywood चुप थी, लगातार जो लोगों के निशाने पर थी, खान्स पर ज़्यादा जो है सवाल खड़े किए जा रहे थे। ऐसे में आमिर खान ने इस फिल्म पर अपनी प्रतिक्रिया दी है। इस फिल्म पर उन्होंने टिप्पणी की है कि इस फिल्म ने जो है बहुत बढ़िया प्रदर्शन किया है और इससे फिल्म की सक्सेस है वो खुश भी है, ऐसा आमिर खान का कहना है। तो ऐसे में आपने ये पूरा मामला जाना है कि ये पूरा मामला क्या है और आमिर खान क्या कुछ कह रहे हैं the Kashmir files को लेकर। तो आपकी भी जो प्रतिक्रिया हो आमिर खान को लेकर हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं।